Chanakya niti में सफल बनने के लिए प्रेरित करती है। यही कारण है कि सैकड़ों साल बीत जाने के बाद भी लोगों के बीच Chanakya niti बेहद लोकप्रिय है। आचार्य Chanakya के अनुसार हर मनुष्य जीवन में सफलता पाने के लिए संघर्ष करता है। कुछ लोगों को इसमें सफलता मिलती है और कुछ लोगों को इसमें असफल भी हो जाते हैं। Chanakya niti कहती है कि असली सफलता वही है जो दूसरों को भी सफल बनाने के लिए प्रेरित करे। नियम और अनुशासन से प्राप्त सफलता अस्थायी होती है। ऐसे लोगों पर धन की देवी लक्ष्मी जी भी प्रसन्न रहती हैं। जो लोग जीवन में सफल होना चाहते हैं वे इन बातों को अपने जीवन में उतारने का प्रयास करें। नंबर 1, Chanakya niti के मुताबिक व्यक्ति को जीवन में सुंदरता, भोजन और पैसे के बारे में सोचकर कभी भी असंतोष नहीं करना चाहिए। जो हमारे पास है उसमें खुश रहना चाहिए। नंबर 2, Chanakya niti के अनुसार ज्ञान के बिना जीवन में सफलता हासिल नहीं की जा सकती है। ज्ञान एक ऐसी चीज़ है जो व्यक्ति के पास हमेशा रहती है। नंबर 3, Chanakya niti के मुताबिक जो इंसान कोई भी कार्य करने से पहले उसके अच्छे और बुरे हर पक्ष पर विचार करते हैं, ऐसे लोगों को जीवन में कभी परेशानी नहीं आती है। नंबर 4, Chanakya niti के अनुसार शादी के बाद इंसान को दूसरी महिलाओं की तरफ आकर्षित नहीं होना चाहिए, क्योंकि इस कारण पारिवारिक जीवन में काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। नंबर 5, Chanakya niti के अनुसार ऐसे लोगों से कभी मित्रता नहीं करनी चाहिए जो आपसे कम या अधिक प्रतिष्ठा रखते हो। ऐसे लोगों की दोस्ती कभी आपको खुशी नहीं देती, बल्कि ऐसे लोगों की वजह से आपको अपमान सहना पड़ सकता है। नंबर 6, Chanakya niti के अनुसार दूसरों की गलतियों से सीख लेना चाहिए। यदि खुद पर प्रयोग करके सीखेंगे तो आयु कम पड़ जाएगी। गलतियों से जो सीखते हैं वे जीवन में अपार सफलताएं प्राप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत।